नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका न्यू टेक गैजट पर और दोस्तों फरनीचर हमारी लाइफ का एक एहम हिस्सा होते हैं वो हमारे घर के साथ-साथ हमारे वर्किंग एक्सपिरेंस को भी डिसाइट करते हैं लेकिन दोस्तों समय के साथ-साथ फरनीचर की दुनिया में भी काफी बड़े बड़े बदलाव आते रहे हैं इन बदलाव की वज़े से ही ये फरनीचर कहीं ज़्यदा पोटेबल होते जा रहे हैं और आप इसे अपनी जरुवत के हिसाब से किसी भी शेप में ढाल सकते हैं तो चले दोस्तो आज हम लोग कुछ ऐसे ही फरनीचर के बारे में जानेंगे और देखेंगे किस तरीके से वो आपकी डेली लाइफ में इस्तेमाल हो सकते हैं और दोस्तो वीडियो की शुरुवात होने से पहले आप से एक रिक्वेस्ट है कि हमारे चन को सब्सक्राइब करना मैं भूलिएगा और इस वीडियो को लाइक जरूर से कर दीजेगा दोस्तो हम सभी लोगों के घरों में एक वर्किंग इस्टेशन तो होता ही है जहां पर हम अपने लेप्टॉप डेक्स्टॉप को इंस्टॉल करते हैं लेकिन दोस्तो आज जो मैं आपको डेस्ट दिखाने जरा हूँ वो आपको बेहत पसंद आएगी क्योंकि ये एक कनवर्टिबल बैट की तरह किसे भी काम करती है इस डेस्ट पर काम करने के लिए आपको दो LED लाइट्स जी होती हैं जिने आप अपनी जरुवत के हिसाब से इस्तेमाल कर सकते हैं और एमर्जन्सी कंडिशन में ये आपके लिए एक बैट का काम भी करेगा आप कुछ नॉर्मल सी स्टेप्स में इसे बैड में कनवर्ट कर सकते हैं और ये बैट हिडन फरनीचर की तरह आपकी डेस्क में इन बिल्ट होता है और ये इतना ज़्यादा लाइट वेट होता है कि आप अपने एक हां से भी इसे आसानी से कनवर्ट कर सकते हैं और दोस्तों इसकी डिजाइन को इस हिसाब से बनाया गिया है कि इसे इंस्टॉल करते समय आपका लेप्टॉप, डेस्टॉप या जो भी आपने इंस्टॉल कर रखा है इसकी डेस्क पर वो हलका सा भी मुमेंट नहीं करता यानि कि ये टेवल उसे बहुत ही सेफली हैंडल करती है दोस्तों हमारे घरों में अक्सर इस्पेस की कमी देखी जाती है फिर वो चाहे बात करे जाए आपके डाइनिंग रूम की या बेडरूम की अक्सर ऐसा देखा जाता है कि ज़्यादा फरनीचर होने की वज़य से काफी कम स्पेस पर जाता है आपके लिए जो कि आपके कमफर्ट को तो एफेक्ट करता ही है बलकि आपके रूम के लुक को भी ऑक्वर्ट बना देता है दोस्तो जिससे बचने के लिए हम लोग इस्तिमाल कर सकते हैं कनवर्टिवल फरनीचर का ये एक सोफा बेड होता है जो कि नॉर्मल लुक में तो एक सोफा लगता है लेकिन इसे पूरी तरीके से ओपन करने पर ये एक बेड का शेप ले लेता है यानि कि ये काफी ज़्यदा स्पेस तो बचाता ही है बलकि ये आपके रूम के लुक को भी मेंटेन रखता है दोस्तो अब जो कनवर्टिवल फरनीचर में आपको दिखाने जा रहा हूँ वो भी आपको काफी ज़्यदा सर्प्राइजिंग लगेगा दोस्तो आपने डवल स्टोरी बेट्स तो देखे ही होंगे उसी तर्च पर बनाया गया है हमारे इस सोफा को नॉर्मली तो देखने में ये एक सोफा लगता है लेकिन अगर आप इसे कनवर्ट करते हैं एक बंक बैड में तो ये एक डवल स्टोरी बैड का शेप ले लेता है इसको बनाने में काफी ज़दा हाई क्वालिटी मैटेरियल का इस्तेमाल किया गया है नॉर्मली तो इसकी बॉड़ी पॉलिस्टर फाइबर से बनी होती है जो कि इसे वाटर्पूफ बनाती है लेकिन आप इसके कवर को चेंज भी कर सकते हैं अपनी जरूवत के हिसाब से तो दोस्तों इस तरीके का सोफा ना सिर्फ आपके घर के लुक को मेंटेन रखता है बलकि ये स्पेस के भी काफी ज़दा बचट करता है शोब्रो स्मार्ट साइट टेबल दोस्तों अगर आप एक बैट साइट टेबल लेने की सोच रहे हो तो ये गैजट आपको वाकई काफी ज़दा पसंद आएगा क्योंकि इसकी quality के साथ साथ इसके advanced features आपको वाकई काफी ज़दा surprising लगेंगे इसमें दो sections होते हैं जिसमें से एक आपका locking section होता है और दूसरी तरफ आपका cooling section होता है इस cooling section में आप काफी सारे cans and bottle को ठंडा कर सकते हैं और इसके locking storage में आप अपने important समान भी रख सकते हैं इस table को आप control कर सकते हैं इसके mobile app की मदद से इसमें आप alarm भी search कर सकते हैं अपने sleeping time को देखते हुए और इस table में लगी LED lights आपके लिए एक thematic alarm का का काम करती हैं जो कि आपके लिए एक sunrise texture show करती हैं और रात के समय में भी ये table आपके लिए एक night light का का काम करती हैं आप जैसे ही अपने पैरों को जमीन पर रखते हैं इसके sensor activate हो जाते हैं और इसके नीचे लगी lights जलने लगती है दोस्तों इसके table top पर आपको wireless charging के option मिलते हैं जहाँ पर आप दो devices को एक साथ charge कर सकते हैं wirelessly और इस table के back side पर आपको 4 USB port भी मिल जाते हैं जहाँ पर आप किसी भी type के mobile phone को charge कर सकते हैं और इस table के back side पर एक बैतरीन cord management system होता है जो कि आप ये gadgets की charging cord को बहुत ही lightly handle करते हैं दो इसाथ lighting control के लिए इस table के पीछे भी आपको एक knob दी जाती है जिसकी मदद से भी आप इन lights के color को control कर सकते हैं इसमें दो built-in speakers भी होते हैं जिनका इस्तेमाल आप music listening के लिए कर सकते हैं तो दोस्तों इस तरीखे की advance and multi tasking table आपको कैसी लगी मुझे comment section में जरूर बताइएगा या क्यूब magnetic modular furniture दोस्तों ये एक customized furniture होता है जिसका इस्तेमाल आप एक almira की तरह भी कर सकते हैं इसके साथ आपको काफी सारे storage cube box मिलते हैं जिने आप अपनी जरुवत और पसंद के हिसाब से लगा सकते हैं ये boxes काफी ज़दा heavy load carry कर सकते हैं इनमें आप normally तो 8 kg तक का load ड़क सकते हैं लेकिन अगर हम इसमें payload की बात करें तो ये 32 kg तक का payload आसानी के साथ carry कर सकता है ये काफी सारे colors में available है आप अपनी पसंद के हिसाब से customize कर सकते हैं इसे stay level vanity morphe bed दोस्तों ये furniture normal तो एक vanity box की तरह काम करता है लेकिन आप इसे convert कर सकते हैं एक bed में जो कि आपके लिए एक single bed की तरह काम करेगा आप normal सी steps में इसे convert कर सकते हैं एक accessible bed में और जैसे ही आप इसे open करते हैं इसमें लगी होती है LED lights जो की जलने लगती हैं इन LED lights को आप इसमें back side पर लगे एक touch panel से control कर सकते हैं और साथी साथ आप adjust कर सकते हैं इन light की intensity को भी और bed में convert होने के बाद भी आप इनकी drawer को access कर सकते हैं अब ceiling bed रूफ से इस attach कर सकते हैं इस बैड में hydraulic handler लगे होते हैं जो कि इसे up and down movement कराते हैं एक बार ये रूफ से attach होने के बाद पूरी तरही के से आपकी रूफ के साथ मिक्स हो जाता है यानि कि नॉर्मली कोई भी एक रूफ में एक बैड होने का अंदाजा नहीं लगा सकता तो दोस्तों इस तरीके की surprising gadget के लिए एक like तो बनता है और कैसे लगे हमारे ये furniture आप comment section में जरूर बताएगा फिलाल आज की वीडियो में इतना ही अगर आप इनमें से किसी भी gadget के बारे में और भी ज़्यादा information चाहते हैं तो description box में उनके links available है आप वहाँ से जाकर उन्हें पर शेज भी कर सकते हैं तब तक क्लिए नमस्कार दोस्तों जहिन वंदे मतरम